बिहार से एक नई ट्रेन का संचालन को मिल चुका है हरी झंडी, जो कि लगभग 2055 किलोमीटर का सफ़र तय करके अपनी यात्रा कंप्लीट करेगी। आइए बात करते हैं ट्रेन के अपडेट के बारे में, साथ ही हम बात करेंगे ट्रेन के टाइमिंग डिटेल्स के बारे में। इस वीडियो को शुरू करते हैं उससे पहले हमारे चैनल को नहीं किए हैं सब्सक्राइब तो कर लें सब्सक्राइब। दरअसल बिहार के उन रेल यात्रियों के लिए एक बड़ी अपडेट है जिन यात्रियों को होली के बाद अन्य ट्रेनों में टिकट नहीं मिल पा रहा है। ऐसे में रेलवे की तरफ से एक नई सुपरफास्ट ट्रेन का संचालन को मिल चुका है हरी झंडी और यह ट्रेन 25 मार्च तक चलाई जाएगी दोनों ही दिशाओं में। बिहार के छपरा रेलवे स्टेशन से सिकंदराबाद के बीच यह स्पेशल ट्रेन चलेगी, जो कि एक साप्ताहिक स्पेशल ट्रेन होगी। इस ट्रेन का संचालन आज से ही शुरू हो चुका है और अगर ट्रेन नंबर की बात करें तो zero five three zero three के साथ यह ट्रेन छपरा से और सिकंदराबाद से यह ट्रेन zero five three zero four के साथ चलाई जाएगी। छपरा रेलवे स्टेशन से सुबह यह ट्रेन तीन बजकर पचास मिनट पर प्रस्थान करके सुबह आठ बजकर तीस मिनट पर गोरखपुर उसी दिन पहुंचेगी। फिर यहाँ से यह ट्रेन प्रस्थान करके तीसरे दिन शाम में चार बजकर पैंतीस मिनट पर सिकंदराबाद पहुंचेगी। इसके अलावा सिकंदराबाद से दूसरी दिशा में यह ट्रेन रात नौ बजे प्रस्थान करके तीसरे दिन सुबह नौ बजे गोरखपुर पहुंचेगी। फिर यहाँ से यह ट्रेन खुलने के बाद दोपहर में दो बजकर बीस मिनट पर छपरा जंक्शन आएगी। इस ट्रेन में मिलने वाली सुविधा की अगर बात करें तो यात्रा के दौरान आपको इस ट्रेन में कुल 20 कोच का सुविधा देखने को मिलेगा और इस ट्रेन का बुकिंग आज से ही चालू हो चुका है। आइए बात करते हैं ट्रेन के रूट, इसके बाद स्टॉपेज के बारे में। यह ट्रेन छपरा से खुलने के बाद Siwan junction, Thawe junction, Tamkuhi road, Kaptanganj, Gorakhpur, Khalilabad, Basti, Gonda, Aishbagh, Kanpur central, Orai होते हुए भोपाल जंक्शन पहुंचेगी। भोपाल से खुलने के बाद यह ट्रेन इटारसी, नागपुर, बल्हारशाह के रास्ते यह ट्रेन काजीपेट जंक्शन होते हुए सिकंदराबाद 2055 किलोमीटर का सफ़र तय करके पहुंचेगी। ऐसे में सिकंदराबाद जाने वाले यात्रियों के लिए एक बड़ी अपडेट थी। तो यह था आज का लेटेस्ट वीडियो अपडेट। यह वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताएं और इस वीडियो को शेयर करें नई ट्रेनों के अपडेट के लिए।